Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं राहुल जायसवाल एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल Jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट हिस्ट्री का लेक्चर वीडियो में लेकर आ चुका हूं दोस्तों, जिसमें आज के दिन हम लोग पढ़ने वाले हैं हमारे सेवन स्टैंडर्ड के लिए हिस्ट्री सब्जेक्ट का चैप्टर नंबर 13, यानी कि सबसे आखिरी वाला चैप्टर है हमारा ये चैप्टर नंबर 13, जिसका नाम है the life of people in Maharashtra. हमारे महाराष्ट्र में दोस्तों लोगों की लाइफ कैसी है, शिवाजी महाराज के जाने के टाइम पे कैसी थी, उनके जाने के बाद कैसी है एंड अभी कैसी है, ये सभी चीज डिस्कस करेंगे। तो आज इस चैप्टर का पहला लेक्चर है, यानी लेक्चर नंबर 1 शुरुआत करेंगे। लेकिन शुरुआत करने से पहले 2 मिनट आपका मैं लेना चाहूंगा यहाँ पे कि मुझे ऐसा लग रहा था कि मैंने आपको बहुत पहले एक वीडियो में बताया था कि हमने पूरा सिलेबस कंप्लीट कर दिया है। मुझे ऐसा लगा था कि मैंने ये चैप्टर भी बना दिया है, लेकिन जैसे मैंने कुछ कमेंट्स देखा तो like there are some student, एक दो बच्चे थे, उन्होंने बोला कि सर आपका एक चैप्टर बाकी है सातवीं का, तो टेंशन मत लेना, मैं गलती से भी भूल नहीं सकता था, लेकिन हो सकता है यार मेरे से भी थोड़ी गलती हो जाती है कभी बाई चांस, तो ये मैं एक्सेप्ट कर रहा हूं और इसीलिए आपके सामने ये वीडियो मैं बनाने के लिए लेकर आ गया हूं। लेकिन चिंता नहीं करना है, पूरा का पूरा एंटायर सिलेबस सातवीं, आठवीं, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं हमने पूरा कंप्लीट कर दिया है, टेंशन बिल्कुल नहीं लेना है। और ये भी आज कंप्लीट हो जाएगा। आज तो पहला लेक्चर है, मतलब एक दो लेक्चर और लगेंगे, ये चैप्टर भी कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, शुरुआत करेंगे चैप्टर की। और एक और इंपॉर्टेंट बात, अगर आपने हमें टेलीग्राम पे फॉलो नहीं किया है, मतलब टेलीग्राम पे ज्वाइन नहीं किया है, ग्रुप हमारा जिसमें हम इंपॉर्टेंट डेली क्वेश्चंस देते हैं, इंपॉर्टेंट पीडीएफ जाते हैं और कई सारे इंपॉर्टेंट नोट्स जैसे चीजें जाती है टेलीग्राम ग्रुप पे हमारे, जिसका नाम Jrtutorials ही है। तो link is given in the description box, जाइए ज्वाइन के लिए। और टेलीग्राम पे ज्वाइन करने के बाद अगर आप मुझे Instagram पे फॉलो करना चाहते हो, मुझसे बातें करना चाहते हो, तो मुझे प्लीज फॉलो कर लेना Instagram पे, सबका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, क्लिक कर लेना। ठीक है, चलो अब ये जो life of people in Maharashtra है, ये जो पीपल है महाराष्ट्र के जो लोग हैं, ठीक है, ये कैसे रहते हैं? तो एक टाइम था दोस्तों हमारा, हमको एक चीज मालूम है दोस्तों, हमारा हिंदू स्वराज, ठीक है ना, जो हमारा हिंदू स्वराज जो है, हिंदू स्वराज जिसको हम लोग बोलते हैं, ठीक है, ये इसकी रचना या फिर इसकी जो फाउंडेशन जो रखी गई थी दोस्तों, वो किसके द्वारा रखी गई थी ये हम सब जानते हैं। फाउंडेड बाय किसके द्वारा रखी गई थी? हमारी छत्रपति, कौन थे हमारे छत्रपति प्रिय, हमारे बहुत ही ज्यादा आज भी गूज बम्स आता है जब उनका नाम हम लेते हैं, बहुत ही प्राउड लगता है हमें कि हम महाराष्ट्र में रहते हैं। ठीक है, तो छत्रपति शिवाजी महाराज जो थे, ठीक है ना, इनके महान कारनामों की वजह से हिंदवी स्वराज की फाउंडेशन की फाउंडेशन हो सकी और हमारा देश जो है स्वराज स्थापित कर पाया। तो इन्हीं के बदौलत, शिवाजी महाराज का लाइक बदौलत तो बहुत सारे जो मराठास थे उनके अंदर भी मतलब कॉन्फिडेंस आया एंड धीरे धीरे पूरा पूरा मराठा सुप्रीमेसी जो है पूरे देश में एस्टाब्लिश हो गया। और ऐसे कई सारे चैप्टर्स में हमने ऑलरेडी पढ़ाई की है कि कैसे शिवाजी महाराज के जाने के बाद भी उनके जो सुपुत्र थे, ठीक है ना, संभाजी महाराज, उनके ब्रदर थे, फिर उनके भी बेटे हुए, फिर इस प्रकार से पीढ़ी दर पीढ़ी फिर होलकर्स आ गए, ठीक है ना, पेशवास थे, ऐसे कई सारे लोगों ने यहाँ पे हमारे हिंदुत्व का, मराठास का जो दबदबा है पूरे हिंदुस्तान में फैलाया। और बड़े से बड़े जो मुगल्स थे, ठीक है ना, ऐसे जो बाहर के इन्वेडर्स थे, जो लोग थे घुसपैठिए हमारे देश के से बाहर से जो आए थे हमारे देश को लूटने के लिए, उनको डर के मारे भागना पड़ा। और ये ताकत थी हमारे शिवाजी महाराज के अंदर और मराठा पीपल के अंदर। तो ये बहुत ही प्राउड मोमेंट मुझे भी लगता है दोस्तों। तो यहाँ पे अगर बात करें कि महाराष्ट्र के अंदर कई सारे ऐसे लोग थे जिन्होंने ठान रखा था किस प्रकार हम महाराष्ट्र कल्चर, महाराष्ट्र धर्म, ये सब चीज़ की हम रक्षा करेंगे और मराठा पावर धीरे धीरे पूरे इंडिया में फैलाएंगे। एंड लगभग मराठा जो सुप्रीमेसी थी ये लगभग पूरे डेढ़ सौ साल चली, जब तक ब्रिटिश नहीं आ गए। ब्रिटिश आने के बाद मराठा पावर खत्म हो गया ऑलमोस्ट, लेकिन ब्रिटिश के आने के पहले तक पूरा का पूरा मराठा एम्पायर डेढ़ सौ साल तक ऑलमोस्ट यहाँ पे चला था, ठीक है। तो ऐसे कई सारे चैप्टर्स में हमने पढ़ा हुआ है। अब इनकी बात करें क्योंकि ये सब होने के बाद मरा, मराठा जो कल्चर था, महाराष्ट्रियन जो पीपल थे, उनका लाइफस्टाइल कैसा था उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले बात करेंगे सोशल कंडीशन के बारे में, ठीक है। सोशल कंडीशन क्या है? सोशल कंडीशन, सोशल कंडीशन की अगर मैं बात करूं यहाँ पे कि एग्रीकल्चर जो था वो सबसे ज्यादा कॉमन ऑक्यूपेशन हुआ करता था उस टाइप के लोगों का, क्योंकि उस जमाने में ना कोई इंडस्ट्रीज थी, कुछ मॉडर्नाइजेशन नहीं, इंटरनेट टेक्नोलॉजी कुछ नहीं था। तो एकमात्र जरिया था जिंदगी जीने का जो था खेती करना। तो लोग खेती करते थे और कुछ एनिमल्स को, मतलब एनिमल हस्बेंड्री होता था जिसको एनिमल्स को पालना, पशुपालन जिसको बोलते हैं हम लोग, उस प्रकार के लोग करते थे। तो उस टाइम पे जो भी गांव में लोग होते थे उसमें से एक होते थे पाटिल्स। आपको पता होगा पाटिल, आप में से कई सारे लोग के सरनेम पाटिल होंगे। तो पाटिल्स जो होते थे वो क्या होते थे बेसिकली, वो रिस्पॉन्सिबल होते थे कि विलेज की जो रक्षा होती है, गांव की जो रक्षा कर किया जाएगा वो उनके द्वारा किया जाएगा। मतलब एक तरीके से प्रोटेक्टर्स ऑफ the village कौन होते थे? पाटिल होते थे। एंड उनके बदले में उनको इनाम के तौर पे उनको क्या मिलती थी? जमीन मिलती थी, ठीक है। तो मतलब पाटिल जो होते थे वो रक्षा कर रहे हैं विलेज की, और जिसके वजह से उनको एज ए सैलरी समझ लो या फिर इनाम समझ लो, उनको क्या मिलती थी? जमीन मिलती थी, लैंड मिलती थी। फिर उसके अलावा बात करें यहाँ पे आ, विलेज का जो रेवेन्यू आता था, मतलब जो भी टैक्स वसूला जाता था उस जमाने में जो राजा हुआ करते होंगे, तो टैक्स सिस्टम तो हर जगह चलता था, ठीक है। तो टैक्स रेवेन्यू जो आता था वो मिलता था यहाँ पे। फिर बलूतेदार्स होते थे, ठीक है ना, उनको भी बहुत अच्छा खासा पे किया जाता था इन द फॉर्म्स ऑफ चावल, दाल, गेहूं, ये सब अनाज के माध्यम से फूड ग्रेन्स उनको सौंपा जाता था, बलूतेदार जो होते थे उनको दिया जाता था। एंड ऐसे कई सारे जो विलेज के ऑक्यूपेशन करने वाले जो लोग थे यहाँ पे, उनको यहाँ पे कली और पंढरी इस प्रकार से पे किया जाता था। जो पीजेंट्स जो होते थे, यानी जो वर्कर्स जो बोलते हैं ना लोग पीजेंट्स, तो वो बहुत ज्यादा वर्क करते थे खेतों में, खेतों में काम करते थे, ठीक है ना, जमीन पे ये सब काम करते थे और गांव के अंदर ये सब काम चीजें होती थी, ठीक है ना। और इसीलिए इसको बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट भी समझा जाता था यहाँ पे विलेज के लिए। एंड उस टाइम पे लोग आपस में म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के हिसाब से रहते भी थे। उस टाइम पे जो सोशल कंडीशन हुआ करता था, लोग हमेशा ज्यादातर ज्वाइंट फैमिली में रहते थे। आज देखो हमारे ज्यादातर लोग जो है वो न्यूक्लियर फैमिली में रहते हैं। न्यूक्लियर फैमिली क्या होता है, अगर कोई हस्बैंड एंड वाइफ है तो वो रहेंगे और उनके बच्चे रहेंगे, ठीक है। इस प्रकार से मतलब बहुत गिने चुने घर में, गिने चुने नहीं बोलूंगा, सिक्सटी फोर्टी का रेशियो बोल सकता हूँ। सिक्सटी परसेंट न्यूक्लियर फैमिली है, फोर्टी परसेंट ज्वाइंट फैमिली है। न्यूक्लियर फैमिली मतलब इंडिपेंडेंट तरीके से माँ बाप रहेंगे, उनके बच्चे रहेंगे, बस इतना ही होता है, ठीक है ना। और ज्वाइंट फैमिली मतलब क्या होता है, माँ बाप है, उनके भी माँ बाप है, उनके बेटे हैं, उनके भी बेटे हैं, मतलब ज्वाइंट फैमिली, बुआ चाची सब जगह ऐसा मिलजुल के रहते हैं, तो उसको ज्वाइंट फैमिली। तो अर्लियर टाइम्स में क्या होता था, पुराने जमाने में लोग ज्वाइंट फैमिली में बहुत ज़्यादा रहना पसंद करते थे और ज्वाइंट फैमिली में रहते थे। फिर उस टाइम पे कस्टम्स और ट्रेडिशंस कैसे होते थे वो हम लोग डिस्कस करेंगे। कस्टम्स एंड ट्रेडिशंस। तो कस्टम एंड ट्रेडिशन की बात करूं, उस टाइम पे बहुत सारे रीति रिवाज हुआ करते थे, क्योंकि लोग जो थे उस टाइम पे ज्यादा धार्मिक भी होते थे और बहुत सारे अलग अलग टाइप के कल्चर्स, अलग अलग टाइप के ट्रेडिशंस और कस्टम्स को फॉलो करते थे। जैसे कि उस टाइम पे जो चाइल्ड मैरिज हुआ करता था, यानी बाल विवाह जिसको बोलते हैं, चाइल्ड विवाह बहुत, चाइल्ड विवाह बोल रहा हूँ, चाइल्ड मैरिज, बाल विवाह बहुत कॉमन हुआ करता था, बहुत ज्यादा लोग करते थे और इसमें कोई गलत बात नहीं होती थी। आज हमारा कानून बना हुआ है कि अठारह साल के पहले, अभी तो इक्कीस हो गया बेसिकली, तो अठारह साल इक्कीस साल के पहले अगर किसी की शादी करवाई जाती है लड़का लड़की की, तो उसको क्या कर दिया जाएगा, सजा हो सकती है, जेल में डाला जा सकता है, या फिर लाइक उनको बदले में कंपनसेशन देना पड़ेगा, पैसे के भुगतान करना पड़ेगा। तो चाइल्ड मैरिज उस टाइम पे कॉमन था और उस टाइम पे आ, ऐसा भी अलाउ था कि आप मल्टीपल वाइफ्स रख सकते हो। <laughs> ठीक है, मल्टीपल वाइफ्स मतलब बहुत सारी बीवियां। जैसे एक जमाने में राजा हुआ करता था, राजा के बहुत सारी रानियां होती थी, ठीक है ना, मजे होते थे उनके। तो यहाँ पे मल्टीपल वाइफ्स रखने का ऑप्शन उस टाइम पे होता था, मतलब आपकी मर्जी, आप रखना चाहते हो रखो, नहीं रखना चाहते हो मत रखो। लेकिन आज के डेट में एक से ज्यादा शादी करना इट इज इलीगल, अगर आप कर लेते हो तो आपको सजा हो सकती है। तो these are the some customs and tradition जो पहले के जमाने में अर्लियर टाइम्स में हुआ करते थे। तो ये सब चीज नहीं होना चाहिए, करेक्ट है। आज के डेट में इसके लिए रूल्स वगैरह गवर्नमेंट आ गई, गवर्नमेंट ने रूल्स वगैरह बना दिया। उसके हिसाब से अगर मैं बात करूं कि जो भी रिचुअल्स होते थे वो बहुत अच्छी तरीके से परफॉर्म होता था। जैसे कि कोई अगर मर जाता है तो मरने के बाद उसको जलाया जाएगा, तो जो भी कस्टम्स होते थे, जो भी रिचुअल्स होते थे, तौर तरीके जो होते थे, ट्रेडिशंस होता था, वो फॉलो किया जाता था। फिर हर चीज़ के लिए मुहूर्त निकाला जाता था। जैसे कि आप आज भी जानते हो कि आज हर चीज़ शुभ काम करने के पहले हम लोग मुहूर्त निकालते हैं, उस जमाने में एक छोटे छोटे काम करने के लिए भी मुहूर्त निकाला जाता था। और कोई भी चीज़ों के लिए भगवान को याद किया जाता था, भगवान को श्रद्धा, क्या बोलते हैं हम लोग उसको, श्रद्धा भावना, ये सब बहुत ज़्यादा लोगों के अंदर होती थी। आज भी है कहीं ना कहीं अगर देखा जाए। हम हमारे ट्रेडिशंस को नहीं भूलना चाहिए, हमारे कस्टम्स को कभी नहीं भूलना चाहिए, हमेशा हम्बल और ग्राउंडेड रहना चाहिए, क्योंकि यही चीज़ हमें आगे लेके जाता है, ठीक है ना। दूसरे को गिरा के नीचे, दूसरे को फायदा उठा के, कुछ इंसान का फायदा उठा के अगर आगे बढ़ रहे हो तो आपको शायद एक टाइम पे खुशी हो जाएगी, लेकिन जब आप बूढ़े हो जाओगे तो आपको अच्छा नहीं लगेगा, आपको रियलाइज होएगा कि आपने बहुत गलत काम किया है। तो कभी भी लाइफ में हम्बल रहो, लोगों की हेल्प करो और आगे बढ़ते रहो, उनको भी आगे बढ़ने का मौका दो। इस प्रकार से चीज़ें आप कर सकते हो। तो उस टाइम पे आ, बोलते हैं ना दशा, बोलते हैं ना ग्रहों की दशा, जैसे हम हम बोलते हैं कि हमारे ऊपर ये चल रहा है, क्या बोलते हैं उसको, अलग अलग टाइप के वो राशि का प्रभाव चल रहा है, तो ऐसा हम लोग बोलते हैं आज के डेट में। तो उस जमाने में गॉड्स और प्लैनेट्स, जो राशियां होती है, जो तारे सितारे जिसको हम लोग बोलते हैं ना, गॉड्स एंड प्लैनेट्स का जो दशा होता है, वो हमें बैड इंपैक्ट ना पड़े, मतलब बुरा परिणाम ना हो, इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, हमेशा हमेशा रिचुअल्स परफॉर्म करते हैं। यानी कि जो अलग अलग तौर तरीके होते हैं, कुछ रिचुअल्स होते हैं, जो पूजा पाठ होता है, ये सब हम लोग उस टाइम पे करवाते थे। मतलब उस टाइप के जो लोग होते थे काफ़ी ज़्यादा ये सब चीज़ में बिलीव करते थे और हमेशा चैरिटेबल डीड्स करते थे, यानी कि दान देना ये सब करना बहुत ज़्यादा लोग पसंद करते थे और बहुत ज़्यादा मानते थे एस्ट्रोलॉजी में। यानी आज के डेट में भी लोग मानते हैं, लेकिन एज कंपेयर टू पहले के ज़माने में लोग काफ़ी कम कर दिए हैं, क्योंकि उनको ऐसा लगता है कि ये सब चीज़ इज नथिंग बट फेक आज के डेट के लोग। लेकिन कुछ लोग बिलीव करते हैं और पहले के ज़माने में एस्ट्रोलॉजी को काफ़ी ज़्यादा बिलीव किया जाता था। हाँ, आज अगर पंडित ने बोला आज आपका दिन अच्छा नहीं, आप घर से बाहर नहीं, नहीं निकलो, तो वो पूरा दिन घर से बाहर नहीं निकलते थे, ऐसा भी होता था अर्लियर टाइम्स में। तो हर चीज़ होता था उस ज़माने में, ठीक है। और नॉर्मली भगवान को पूजा करते थे एंड अलग अलग जैसा उनका रिवाज होता था वो फॉलो करते थे। तो इस प्रकार से चीज़ें कस्टम्स एंड ट्रेडिशन होती थी और ये चीज़ आज भी हम लोग करते आ रहे हैं। बस यही है कि आज के डेट में हमारे पास थोड़ा टाइम कम हो गया है ये सब चीज़ में ध्यान देने के लिए, क्योंकि हम अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा बिजी हो गए, टेक्नोलॉजी आ गया, दैट्स वाई. लेकिन आज भी हम ये सब चीज़ में मानते हैं और मुझे भी अच्छा लगता है कि हम ये सब चीज़ मानते हैं और मानना भी चाहिए, क्योंकि ये हमारे ट्रेडिशन है। कुछ गलत चीज़ मत मानो, लेकिन कुछ अच्छी चीज़ है उसको जरूर से मानो, और मैं भी मानता हूँ एंड मुझे लगता है ये आप भी वैल्यूएबल चीज़ें अपने पेरेंट्स, आपके पेरेंट्स ने जो आपको सिखाया होगा वो जरूर आपको मानना चाहिए, ठीक है। चलो अच्छी बात है, नेक्स्ट जाते हैं और आज का आखिरी टॉपिक में जाएंगे, that is standard of living. यानी उस जमाने में जो महाराष्ट्र के जो लोग होते थे उनका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग कैसा था, लोग कैसे, रहन सहन कैसा था, किस प्रकार से लोग अपनी लाइफ जीते थे, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग उसकी बात करेंगे। तो वो टाइम पे ज्यादातर जो लोग थे, majority of the people lives in village only. कोई शहर वगैरह बहुत गिने चुने होते थे जिसमें थोड़ा सा डेवलपमेंट था, अदरवाइज बाकी 99% चीज क्या थी उस टाइम पे विलेजेस ही हुआ करते थे। और विलेज जो होते थे मोस्टली सेल्फ सफिशिएंट होते थे, यानी कि जो लोग होते थे वहां पे खुद ही एग्रीकल्चर यानी खेती करते थे और वो खेती से ही करके अपना पेट भरते थे। और उल्टा जब खेती करने के बाद जो फसल बच जाती थी, जो क्रॉप्स बच जाते थे, उनको बेच के बार्टर सिस्टम से काम चलाते थे। क्योंकि उस जमाने में ना पैसे नहीं चलते थे कि आपने दस रुपए का नोट दिया आपको मिल गया आधा किलो शक्कर, वैसे महंगा हो गया शक्कर, चालीस रुपए किलो <laughs> मैं लेता हूँ ना जाके, मुझे पता है, ठीक है। तो बार्टर सिस्टम चलता था। बार्टर सिस्टम में क्या होता था ना कि अगर आपके एग्रीकल्चर में गेहूं उग रहा है और आपको चावल भी चाहिए तो आप क्या करोगे, अपना वीट जो है किसी दूसरे व्यक्ति के पास दे दोगे जिसके पास राइस है, और उसके पास राइस था तो उसको वीट चाहिए था तो वो बदले में एक्सचेंज कर लेगा। तो एक गोनी वीट ले लिया, उसके बदले में एक किलो एक, एक गोनी राइस आ गया। तो इस प्रकार से एक्सचेंज ऑफर चलता था उस टाइम पे। और अलग अलग लोग जो उस टाइम पे अलग अलग टाइप के पकवान खाते थे, दाल चावल चपाती वेजिटेबल सलाद मिल्क, ठीक है ना, दही हो गया, ये सब प्रोडक्ट जो है वो खाते थे, ठीक है। और ये सब चीज़ें होते थे। और वहाँ पे जो लोग भी रहते थे वो अलग अलग टाइप में वाड़ास होते थे, वाड़ास, तो वाड़ास में जो लोग थे वो रहते थे, ठीक है। और जो आदमी होते थे उनका पहनावा था, क्या पहनावा था, धोती कुर्ता अंगरखा। अंगरखा मतलब क्या होता है, गमछा होता है ना, गमछा ऐसा लटका के रखते हैं, गमछा सर पे बांध लेते हैं वैसा वाला, तो गमछा अंगरखा जिसको बोलते हैं। फिर विमेंस जो होती थी वो नौवारी साड़ियाँ, आपको पता है नौवारी साड़ी, ठीक है, नौवारी साड़ी पहनते थे, ब्लाउज वगैरह पहनते थे। और वो आपको पता है महाराष्ट्रियन कल्चर से जो जो बिलोंग करते हैं उन सबको पता है, बोलने की जरूरत नहीं है, ठीक है, हम सब फॉलो करते हैं। तो वो सब चीज़ें दोस्तों आपको पता होगा और उम्मीद करता हूँ कि ये आपको समझ में आ गया होगा उस जमाने में। और आप ये खुद से भी लिख सकते हो, आपको पता होगा ना आपके घर में क्या रिचुअल चलता है, वही लिख के आना आंसर में। एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा वही सेम लिख के आओ, आपके घर का जो मालूम है आपको वही लिख के आओ, आपको मार्क्स मिलेगा, क्योंकि ये चैप्टर ही वैसा है, ठीक है। तो बस दोस्तों आज के लिए फिर इतना ही रखूंगा, क्योंकि इसके आगे भी कई सारे ऐसे टॉपिक्स है जो हमें स्टडी करने हैं कि फेस्टिवल्स कैसे सेलिब्रेट होते थे और क्या क्या चीज़ें होती थी उस टाइम पे महाराष्ट्र में, कैसे पीपल का लाइफ वहां पे चलता था, ये सभी चीज हम डिस्कस करेंगे, लेकिन आज नहीं, हमारे अगले लेक्चर में आएगा। तो लेक्चर नंबर टू, <coughs> ठीक है, हाँ, तो लेक्चर नंबर टू आ जाएगा, तो टेंशन बिल्कुल मत लेना, ओके। और हम लोग बाकी जो चीजें हैं इसमें पढ़ लेंगे, आप लोग बस बने रहना हमारे साथ और प्यार दिखाते रहना, ठीक है। तो इसी के साथ ये वीडियो समाप्त करता हूं और उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। तो प्लीज हमें कमेंट करके बता देना कि ये वीडियो आपको कैसा लगा है, अपनी राय और सजेशन हमें जरूर से दे देना। और वीडियो अगर पसंद आया है, अच्छा लगा है, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देना दोस्तों एंड शेयर करना अपने सारे फ्रेंड्स रिलेटिव्स के साथ शेयर करना एंड बताना कि इसमें महाराष्ट्रियन कल्चर के बारे में कितना सारी अच्छी चीज़ें बताई गई है। तो please share to the maximum people. आप अपने पेरेंट्स के साथ भी शेयर कर सकते हो। और कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स या फिर मुझसे यहाँ पे कुछ भूल चूक हो गई होगी, क्योंकि यार मैं भी तो एक टीचर ही हूँ और ये मेरा सब्जेक्ट नहीं है, दैट्स वाई थोड़ा बहुत मिस्टेक इधर उधर हो सकती है, लेकिन प्लीज़ उस चीज़ चीज़ के लिए मेरे को माफ़ कर देना। पूरी मेहनत करता हूँ दोस्तों, किसी की भावना को ठेस पहुंचाना मेरा मकसद नहीं है, लेकिन फिर भी अगर आपको लगता है कि कुछ छोटा मोटा मिस्टेक है तो प्लीज़ मुझे आप सजेस्ट कर देना, नेक्स्ट टाइम जब वीडियो बनेगा जरूर से करेक्ट कर दूंगा, ठीक है। तो प्लीज़ सजेशन देते रहना, वीडियो पसंद आए लाइक कर देना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ। फर्स्ट टाइम चैनल पे आए हो, अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, बाजू में बेल आइकन होता है उसको भी प्रेस करके रख लेना ताकि आपको नोटिफिकेशन जो है वीडियोस की मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.